सामने की तरफ पुश करेगा, वो हो जाएगा आपका रिएक्शन। तो ये cart क्या करेगा, horse को एक्शन का रिएक्शन देगा कुछ इस प्रकार से। यार आप lift पे चढ़े, आप टेंथ फ्लोर में हो और उससे ग्राउंड फ्लोर में आ रहे हो और lift एक्सेलरेट करते हुए नीचे आ रहा है। सभी बच्चों का एक बार फिर से स्वागत है LAWS OF MOTION के third वीडियो में। आज बात होगी Newton's third law of motion की। एक्शन रिएक्शन जानते तो होगे आप लोग, ठीक है। बड़े प्यार से आपको बताएंगे एग्जाम्पल्स के जरिए कि third law of motion कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है और आपके इर्द गिर्द होने वाले जो एक्टिविटीज़ हैं हर जगह आपको third law of motion applicable आप पाओगे। सेकेंडली हम बात करेंगे horse and cart problem की, राइट। घोड़ा गाड़ी कहते हैं उसको, घोड़ा खींचता है ना, टांगा, sort of something like that. And thirdly we will discuss the case of a man. एक बंदा है जो एक Elevator या lift के अंदर है और वो किन किन परिस्थितियों से गुजरता है, कब उसको हैवी फील होता है, कब उसको लाइट फील होता है, कब उसको कुछ फील नहीं होता और कब उसको बिल्कुल Weightlessness का फीलिंग आता है। ये सारी बातें हम लोग करने वाले हैं। Apparent weight of a man in an elevator, बहुत मज़ा आने वाला है। तो शुरुआत करते हैं न्यूटन के तीसरे नियम से, मतलब न्यूटन के motion के तीसरे नियम से। एंड here we go. आप जानते हो इसके बारे में, ज़्यादा बात मैं नहीं करूंगा, एग्जाम्पल के ज़रिए इस कॉन्सेप्ट को आप तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। तो आज का सेशन छोटा ही रहेगा, मान के चलिए 20 से 25 मिनट्स का सेशन रहेगा और बहुत बढ़िया बढ़िया बातें बोल के मैं निकल जाऊंगा, ठीक है। और आने वाले सेशंस में बच्चे आप देखोगे आपको इम्पल्स भी सिखाएंगे, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम भी सिखाएंगे, रॉकेट का इक्वेशन या रॉकेट एनालिसिस जो है motion के ज़रिए, वो सब बहुत कुछ बातें अभी सीखना ज़रूरी है। उसके बाद फ्रिक्शन आएगा, फिर सेंट्रिपेटल फोर्स के बारे में भी आपको सिखाना है। तो बहुत कुछ है इस चैप्टर में अभी भी that we have not touched upon, right. Let's begin with Newton's third law of motion and here we go. So it states that every action, to every action there is an equal and opposite reaction. ठीक है, ये न्यूटन का जो तीसरा नियम है सिर्फ physics का ही नहीं या विज्ञान का ही नहीं, ये तो दुनिया का भी नियम है। जैसी करनी वैसी भरनी, बहुत फिलोसॉफिकल बातें हैं, ठीक है। What you sow so shall you reap. Anyway, um, इसे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं हम लोग। सबसे पहले आप इस बुक पे ध्यान केंद्रित करें। ये जो बुक है वो इस टेबल पे रखी हुई है, राइट। सो जाहिर सी बात है, टेबल के नीचे क्या है सर? धरती है। धरती क्या करेगी? सब पे बल लगाएगी। तो बुक पे भी एक बल लगाएगी। बल मतलब फोर्स होता है। फोर्स मतलब कौन सा फोर्स? ये फोर्स ऑफ ग्रेविटी है। This is the force of gravity. So we are assuming, हम ये मान रहे हैं कि बुक का मास है छोटा एम, धरती उसको खींचेगी एम जी से।
अब ये जो है फोर्स है, ठीक है, ये टेबल के द्वारा या टेबल से कांटेक्ट में है बुक, राइट। तो बुक को तो लग ही रहा है फोर्स। अब टेबल क्या करेगा, बुक पे एक और फोर्स लगाएगा जिसको हम बोलेंगे reaction, right. Let's, let us go through this once again. तो बुक पर एक फोर्स लगेगा, that is the force of gravity. वो कहाँ लगेगा, नीचे लग रहा है, ठीक है। तो टेबल क्या करेगा, बुक पे एक फोर्स लगाएगा, that is the reaction which is the normal force. तो आप कह सकते हो कि सर अगर स्टैटिक कंडीशन है, रेस्ट की कंडीशन है, तो जो एन होगा ऊपर नॉर्मल रिएक्शन है वो बराबर हो जाएगा एम जी के। बात हो गई साफ। अच्छा, दूसरा एग्जाम्पल देखें, वाइल स्विमिंग, दूसरा example, while swimming a person pushes water with his hands in the backward direction. जब हम स्विम करते हैं तो हम पीछे की तरफ वाटर को पुश करते हैं। ये एक एरो के जरिए मैं शो करता हूं आपको, ये देखिए, जिसको हम कहेंगे एक्शन। तो पानी अब आपको क्या करेगा, क्योंकि आप पानी को पीछे पुश कर रहे हैं, पानी अब आपको आगे की तरफ पुश करेगा, कुछ ऐसा। तो ये हो गया एक्शन रिएक्शन कॉन्सेप्ट, जिसकी सहायता से आप तैरते हुए आगे बढ़ते रह सकते हैं। So this was the second example of Newton's third law. और, अ, ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स हैं, और मैं चाहूँगा कि आप जो भी पुस्तक अपनी रेफर करते हैं इस वीडियो को देखने के बाद एक बार फिर से उसको पढ़ें जा करके, और, अ, भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप नज़र में लाएं। तीसरा एग्जाम्पल देखो आप। Okay, so this fellow is walking, चल रहा है बेचारा, खैर बेचारा क्यों कह रहा हूँ मैं, चल रहा है, वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चल रहा है। जब हम चलते हैं ना तो हम ज़मीन को पुश करते हैं, राइट। जब हम ज़मीन को पुश करते हैं तो देखिए ये कुछ कहानी ऐसी होती है। ये जो फोर्स मैंने रेड कलर से बनाया है, ये from the leg of the man on to the ground है, from the leg of the man on to the ground है, राइट। तो ये आप ज़मीन को कुछ इस डायरेक्शन में पुश कर रहे हैं, तो इसका भी एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, इसका भी एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा। तो ज़मीन क्या करेगा, it is going to push you back. आपने क्या किया, ये लाल रंग का एक्शन किया, अब ज़मीन क्या करेगा, आप ज़मीन को इधर पुश कर रहे हो, ज़मीन अब आपको सामने की तरफ पुश करेगा, वो हो जाएगा आपका रिएक्शन। तो ये आ गया बच्चों रिएक्शन। उसके भी दो कंपोनेंट्स रहेंगे, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल। समझ गए तुम लोग मेरे ख्याल में बात। चाहो तो कह सकते हो सर यहाँ पे अगर मैं थीटा एंगल अज्यूम करूँ, यहाँ पे थीटा आ जाएगा, ये आर कॉस थीटा हो जाएगा, ये आर साइन थीटा हो जाएगा, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। इस प्रकार से भी आप इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल का आकलन कर सकते हो। अच्छा, एक और बात मैं बता देता हूँ, ध्यान रखना, अभी आगे जा कर के हम लोग horse and cart problem को थोड़ा सा एनालाइज करने वाले हैं, वहाँ पे इस कहानी का मैं उपयोग करूँगा। ज़मीन से जो रिएक्शन मिलता है, याद रखें उसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। याद रहेगा, अगर इस डायरेक्शन में राइट हैंड साइड में आगे बढ़ रहा है तो एक कंपोनेंट राइट हैंड साइड में, एक कंपोनेंट अपवर्ड्स रहेगा, ठीक है। Horse and cart में will use it. The fourth example, पहले पढ़ लो। Water emerges from the nozzle in one direction and exerts equal and opposite force in other direction. इसको, uh, we call this rotary lawn sprinkler, right? आप देखोगे कि उसमें नोजल्स रहते हैं दो इंच पे, दोनों तरफ से क्या होता है, वाटर ऊजेज आउट। तो वो पर्टिकुलरली क्या होता है, एक्शन रिएक्शन के कॉन्सेप्ट से वो नोजल कंटिन्यूसली, नोजल तो नहीं, वो जो पूरा का पूरा वो क्या कहते हैं, यहाँ एक बार रहता है। अब आपको मैं टॉप व्यू दिखाऊंगा तो एग्जैक्टली समझ में आएगा कि असल में कहानी क्या हो रही है, ठीक है। तो वो कंटिन्यूसली उसमें एक टॉर्क डेवलप होता है। टेंशन मत लो, टॉर्क क्या होता है समझाएंगे आपको रोटेशनल motion में। अभी फिलहाल कॉन्सेप्ट तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, ओके। अम, तो चलो इसको ऊपर से देखते हैं। Something it would look something like this, right. इस पॉइंट के अबाउट वो रोटेट करता है। बच्चों ये जो है यहाँ पे एक नोजल दिया हुआ है, दोनों एंड्स पे नोजल दिया हुआ है, राइट। और यहाँ से भी पानी निकलेगा, यहाँ से भी पानी निकलेगा। जो, जो पानी निकल रहा है उसको हम बोलेंगे एक्शन। एक्शन अगर हो गया तो उसकी बिल्कुल विपरीत दिशा में आ जाता है बच्चों रिएक्शन, तो रिएक्शन इस तरफ आएगा। तो इसके हिसाब से अब ये घूमेगा। कैसे घूमेगा? तो बच्चों एक फोर्स इस तरफ, दूसरा फोर्स इस तरफ, ठीक है। आप कह सकते हो कि सर दोनों फोर्स पैरेलल हैं और दोनों के बीच में कुछ डिस्टेंस है, तो ये जो सिस्टम होता है फोर्सेस का, इसको हम कहते हैं कपल। और जब कपल की बात करते हैं वह अपने आप में बनाता है एक टॉर्क, तो टॉर्क ऑफ अ कपल कहते हैं। खैर टेंशन मत लो, यहाँ पे ये गोल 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 कंटिन्यूसली घूमने लग जाएगा क्लॉकवाइज दिशा में कुछ ऐसा। जब गोल गोल कोई चीज घूमता है उसको हम लोग कहते हैं टॉर्क, ठीक है। ज़्यादा डिटेल में हम लोग रोटेशनल motion के चैप्टर में बात करने वाले हैं। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल्स जो मैंने आ, आपको समझाने के लिए Newton's third law के एप्लीकेशन को समझाने के लिए लिए थे। अब बात करते हैं horse and cart problem की। तो यार ये पता नहीं आपने कभी, आप कभी घोड़ा गाड़ी में बैठे हो कि नहीं, इनफैक्ट मैं खुद भी कभी नहीं बैठा हूँ। Anyway but we'll try to analyse this case, it's very easy, keep watching. एक काम करते हैं, मैकेनिक्स में जब कभी भी आपको बॉडीज पे फोर्सेस को एनालाइज करना हो, आप उनको सेपरेट करो, सेपरेट करो, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी अपनाओ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों को सेपरेट कर देते हैं। अब दोनों में इंडिविजुअली, cart में और horse में इंडिविजुअली हम लोग एनालाइज करते हैं फोर्सेस को, ठीक। तो देखो एक चीज तो बात साफ है बच्चों, ये पूरा का पूरा जो सिस्टम है horse का और ये क्या कहते हैं cart का, ये एक ही दिशा में आगे बढ़ रहा है और एक्सेलरेशन इसकी ए है, राइट। तो अगर मैं दोनों को सेपरेटली भी एनालाइज करूंगा तो हम बोलेंगे कि इसमें भी एक्सेलरेशन ए है, इसमें भी एक्सेलरेशन ए है। तो मैंने उस प्रकार से यहाँ पर दोनों के लिए लिख दिया है। अब हमें इक्वेशंस बनाने हैं, इक्वेशंस बना करके हमें एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है। तो ये तमाम चीज़ें कैसे कर सकते हैं हम, ये मैं आपको बताता हूँ। देखें, सबसे पहला cart का केस देखें आप।
देखिए यहाँ पे एक्चुअली होता क्या है, लकड़ी जैसा कुछ रहता है, राइट, और यहाँ पे एक बोल्ट लगे रहता है, ओके। तो जिससे क्या होता है, horse अगर आगे बढ़ रहा है तो उससे वो इसको खींचेगा, समथिंग लाइक that, इस टाइप का कुछ अरेंजमेंट रहता है। तो मैंने यहाँ पे, आप चाहो तो यहाँ पे फोर्स का नाम कुछ भी रख सकते हो, मैंने टी रखा है, ठीक है। तो horse क्या कर रहा है, इस cart को टी फोर्स से खींच रहा है, ऐसा आप कह सकते हो, पहली चीज। तो क्या होगा, cart भी horse को टी फोर्स से इस तरफ खींचेगा। फिर से horse क्या कर रहा है, इस cart को टी फोर्स से खींच रहा है इस तरफ, ठीक। तो ये cart क्या करेगा, horse को एक्शन का रिएक्शन देगा कुछ इस प्रकार से। पहली बात तो ये हो गई। अब क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम जो है जमीन में चल रहा है, तो यहां पे लगने वाला है एक फ्रिक्शन, ये फ्रिक्शन आ गया आपका इस तरफ, ठीक है। और यहां पर आपको थोड़ी देर पहले मैं बताया था कि जब हम लोग चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो हम क्या करते हैं, एक एक्शन करते हैं जो कि कुछ ये लाल रंग से बना हुआ आपको दिखाई देगा, उसका रिएक्शन इस तरफ आता है। उसमें भी एक हॉरिजॉन्टल रहता है और एक वर्टिकल रहता है, कुछ ऐसा, ठीक है। ये हो गई बात। तो मैंने एक्शन को हटा दिया ना, वो ऑन द ग्राउंड था, ये from the ground on the horse है। बात समझ में आया, from the ground on the horse. अब आपने सारे फोर्सेस वर्कआउट कर लिए, अब काम आपका बड़ा आसान हो गया। आपको क्या करना है, दोनों के लिए motion इक्वेशन लगाना है, मतलब सेकंड law लगाना है। तो सेकंड law क्या कहता है कि भैया किस डायरेक्शन में चल रहा है सबसे पहले तो ये देखो। तो हमने देखा सब कुछ हो रहा है एक्स की दिशा में, और एक्स की दिशा में एक्सेलरेशन है, तो एफ इक्वल्स एम ए लगाना है आपको एक्स के डायरेक्शन में। तो लगाते हैं पहले बच्चों cart का एनालिसिस करेंगे हम, एफ इक्वल्स एम ए। ध्यान से देखें इसको आप, जो फोर्स राइट में है प्लस में लेना है, जो फोर्स लेफ्ट में है उसको माइनस में लेना है। तो टी राइट में है, cart के लिए टी राइट में प्लस में, एफ लेफ्ट में माइनस में, टी माइनस एफ बराबर एम ए, ठीक है। एक और बात मैं आपको बता देता हूं कि जहां तक प्रश्न cart का है, cart का मास है, यहां पे मैं लिख देता हूं अलग से, ये जो cart का मास है दैट इज कैपिटल एम, और यहां पे जो horse का मास है उसको मैंने स्मॉल एम से डिनोट किया है, ठीक है। बात वही क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो टी माइनस एफ बराबर एम है, राइट माइनस लेफ्ट। देखिए आपको अगर problem होती है इक्वेशंस बनाने में, आप ये देखो motion कौन से डायरेक्शन में हो रहा है, तो motion हो रहा है राइट हैंड साइड में। राइट हैंड साइड में कौन सा फोर्स है, अब आप ये देखो, cart की बात कर रहे हैं, राइट हैंड साइड में टी है, तो सबसे पहले सम्मान देंगे हम टी को। अब इस डायरेक्शन में अगर और भी फोर्सेस है तो उनको भी लिखो बिंदास, कोई दिक्कत नहीं। अब आप देखो इसके विपरीत दिशा में, मतलब इस तरफ कौन से फोर्सेस हैं, तो वो एक ही है, वो फ्रिक्शन है। तो T minus F is equal to M into A. तो यहां पर आपको cart का मास यहां पे अप्लाई करना है। तो पहला इक्वेशन तो हमारा बन गया। दूसरा इक्वेशन हम बनाते हैं अब horse के लिए, सेम लगेगा, बस यहां पे देखिए motion, ये motion का डायरेक्शन, इस डायरेक्शन में कौन सा फोर्स है, तो यहाँ पे एच है, तो एच उसके विपरीत दिशा में टेंशन टी है, एच माइनस टी बराबर एम ए लगाना है। यहाँ पे आपको horse का मास लेना है। This is your equation 2। दोनों इक्वेशंस को अगर आप ऐड करते हो बच्चों तो ये देखिए यहाँ पे टी प्लस में है, यहाँ पे माइनस में, वो दोनों कैंसिल हो जाएगा, माइनस एफ प्लस एच, या फिर आप कह सकते हो H minus F, M plus M, A common आ जाना है। इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आपका एक्सेलरेशन कैलकुलेट हो गया। तो इस प्रकार से आप एक घोड़ा गाड़ी का एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर सकते हो, राइट। छोटा सा एप्लीकेशन है third law का, बस। अच्छा, अब बात करेंगे apparent weight की। मान लीजिए आप एक lift में बंद हैं, ये देखिए अपने स्क्रीन पर, ओके। और यहाँ पे चलो एक और चीज़ बता देता हूँ, आप एक वेइंग मशीन के ऊपर खड़े हुए हैं। किस पे? वेइंग मशीन, साउंड्स इंटरेस्टिंग। ये आप एक, एक डिवाइस है ना, ठीक है, and the name of this device is weighing machine. Let me just write this. इस वेइंग मशीन के ऊपर आप खड़े हुए हैं तो चार अलग-अलग परिस्थितियों का हम लोग आकलन करेंगे यहाँ पर, ठीक है। ध्यान से देखें, एक बार जब lift ऊपर जा रहा है, ठीक है, एक्सेलरेट करते हुए ऊपर जा रहा है, ग्राउंड फ्लोर से टॉप फ्लोर में जा रहा है, फिर आप टॉप फ्लोर से वापस जब नीचे आ रहे हो तो नीचे की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है, तो आपका जो फील होगा ना, फीलिंग होगी वो, वो कुछ होगी, आपका दिल कभी दुख दुख होगा, ओके। <laughs> आ, फिर सेकेंडली हम ये भी देखेंगे कि lift जब यूनिफॉर्म motion कर रहा हो या फिर रुका हुआ हो, ऐसा भी आप कह सकते हो, तब आप क्या फील करोगे, मतलब वेइंग मशीन की रीडिंग क्या रहेगी बेसिकली ये हम पता करने वाले हैं, राइट। और आपको कैसा फील होगा इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, और वैसा फील क्यों हो रहा है ये भी आपको बताएंगे, ध्यान से देखें। ओके, सो वेइंग मशीन हो गया सेटअप, ऑलराइट। वेइंग मशीन पे जब आप नहीं खड़े हो तो वो जीरो है, उसका कांटा, कांटा कितना शो करेगा, जीरो। जब आप खड़े हो जाओगे उसके ऊपर तो वो आपका weight बताएगा। अभी आप यहां पे ध्यान दो, lift कहाँ जा रहा है, ऊपर जा रहा है, और जाहिर सी बात है इसमें दो फोर्सेस तो एप्लीकेबल हैं, एक इसको धरती खींच रही है नीचे एमजी, फिर एक नॉर्मल लगेगा ऊपर की तरफ, तो मैंने सारे फिगर्स में लगा दिए। कहाँ जा रहा है सर, ऊपर जा रहा है। ऊपर जा रहा है तो किसको पहले लिखोगे सर, are को पहले लिखेंगे, तो आर माइनस एम जी बराबर एम ए, ये हो गया इक्वेशन। इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं तो आर बराबर आ गया M into G plus A. जैसे नॉर्मली आप किसी भी रूम में इस एक्सपेरिमेंट को करोगे, मतलब वेइंग मशीन के ऊपर खड़े होकर देखोगे तो क्या होगा, आर बराबर एम जी होगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है वो खुद एक्सेलरेट कर रहा है, तो आपको वेइंग मशीन जो रीडिंग शो करेगा उसमें ये एक्सेलरेशन ऐड हो जाएगा, ये एक्सेलरेशन ऐड हो जाएगा, तो आपको कैसा फील होगा, आप जनरली तो आप एम जी फील करते थे और एम जी आपको रीडिंग दिखती थी, लेकिन अब आप क्या फील करोगे, ज्यादा भारी फील करोगे, तो आपकी रीडिंग भी क्या आएगी, ज्यादा आएगी, उसमें जी में एक एक्सेलरेशन का कंपोनेंट भी जुड़ जाएगा, मतलब lift जिस एक्सेलरेशन के साथ ऊपर जा रहा है वो यहाँ पे ऐड हो जाता है, उसके कारण आपको फील होता है भारी भारी, you will feel heavy, this is the reason. दूसरा केस देखो, जरा सोच के देखो आप, पहले आप अपने मन में एक चित्र बनाओ, यार आप lift पे चढ़े, आप टेंथ फ्लोर में हो और उससे ग्राउंड फ्लोर में आ रहे हो और lift एक्सेलरेट करते हुए नीचे आ रहा है, क्या लगेगा आपको? What kind of a feeling would you be getting? Would you feel a bit light और would you feel heavy और would you feel absolutely nothing? कुछ तो होगा, चलो करके देखते हैं, ठीक है। इसकी जो रीडिंग आएगी नॉर्मल रीडिंग से ज़्यादा आएगी कम आएगी? यहाँ पे तो ज़्यादा आया, प्लस ए हो गया। फिर से फोर्स, नेट फोर्स, बस हम वाई डायरेक्शन में एनालाइज कर रहे हैं फोर्सेस को, तो इसलिए मैंने नेट वाई लिखा है, यहाँ पे भी नेट वाई। अल्टीमेटली motion कहाँ हो रहा है सर? नीचे हो रहा है, तो एम जी पहले लिखोगे, माइनस are बराबर एम ए, ये हो गया खेल खत्म। ठीक है सर, इतना तो समझ गए। अब आप आर के लिए सॉल्व करो तो आर बराबर कितना आएगा, एम जी माइनस ए। तो बच्चों पता है क्या, आपका नॉर्मल केस जो है, जनरल केस, अगर रूम में रीडिंग लोगे तो एम जी है, लेकिन यही चीज़ आप lift में जाके बैठो, lift में वेइंग मशीन के ऊपर खड़े हो जाओ और वो lift ऊपर से नीचे आ रही हो तो आपको लाइट फील होगा। क्यों फील होगा? क्योंकि जी माइनस ए हो गया है। समझ में आई बात? ठीक है, तो जैसे जी का वैल्यू कितना होता है, वो तो टेन होता है, ठीक है। मान लीजिए lift का एक्सेलरेशन है टू, ठीक है, lift का एक्सेलरेशन है टू, तो आपको कितने का फील होगा? ये टेन माइनस टू एट का फील हो जाएगा। और यहाँ पे भी अगर मैं lift का एक्सेलरेशन ऊपर वाला, अगर मैं इसको टू मानूँ और ये टेन मानूँ तो आपको टेन प्लस टू ट्वेल्व हो जाएगा। जी का वैल्यू बढ़ गया, यहाँ पे एक प्रकार से कम हो गया। जी नहीं, एक्सेलरेशन का वैल्यू जो लग रहा है नेट। ठीक है सर। तीसरा केस भी बहुत इंटरेस्टिंग है और कहीं ना कहीं फर्स्ट लॉ है इसमें। कैसे? lift रेस्ट में है, रेस्ट में है तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, आर बराबर एम जी होना है, या फिर मूविंग विथ यूनिफॉर्म motion है। बच्चों कभी भी यूनिफॉर्म motion की बात करते हैं ना, मैं बार बार इस चीज़ को दोहराता हूं बच्चों को। बच्चों क्या सोचते हैं कि सर motion में है मतलब एक्सेलरेशन है। नहीं नहीं नहीं, जब हम बात करते हैं यूनिफॉर्म motion की या फिर हम जब बात करते हैं रेस्ट की, दोनों का तात्पर्य, दोनों एक ही चीज को कन्वे करते हैं कि भैया एक्सेलरेशन कितनी है, जीरो है। ठीक है, तो यहाँ पे जीरो रखो या यहाँ पे जीरो रखो, अल्टीमेटली आंसर आर बराबर आपका एम जी आना है। मैं करके दिखा देता हूँ, ये लो लिख लो सेकंड लॉ। हालांकि यहाँ पे आपको एक्सेलरेशन जीरो रखना ही है, तो ये देखो जीरो रख दिया मैंने, एम जी माइनस are बराबर जीरो हो गया है ये, इसको सॉल्व करोगे आर बराबर एम जी। बहुत सीधा सा केस है। ठीक है, अब मान लीजिए चौथा केस देखिए, केबल जो है वो यहां से टूट गई, जरा सोच के देखिए क्या होगा। खुदा ना खास्ता आपके साथ ऐसा कभी ना हो, राइट। अगर केबल टूट गई क्या लगता है क्या होगा? What is the acceleration that you would be feeling? आपका वेइंग मशीन क्या रीडिंग शो करेगा वहां पे, सोच के देखो। यहां पे तो ज्यादा रीडिंग शो कर रहा है नॉर्मल से, यहां पे नॉर्मल से कम रीडिंग शो कर रहा है, ठीक है, यहां पे सही रीडिंग शो कर रहा है, मतलब lift ऊपर तो जा रहा है लेकिन हर सेकंड उतनी ही दूरी तय कर रहा है, तो यूनिफॉर्म motion है, मतलब उसकी वेलोसिटी में कोई बदलाव नहीं आ रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी है। ये तीसरा केस था।
ठीक, तो आप रूम में जो रीडिंग लोगे वही सेम रीडिंग यहाँ पर भी आपको दिखेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये केबल अगर कट जाए ना भाई तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। एक काम करते हैं, अल्टीमेटली वो कहाँ आ रहा है, नीचे से आ रहा है, तो नीचे गिर रहा है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, प्राकृतिक एक्सेलरेशन पिक्चर में आ जाएगा। ठीक है, अभी तो ये केबल के जरिए खींचा जा रहा था ऊपर की तरफ है, केबल के जरिए खींचा जा रहा था, ठीक है, पुलिस का पूरा अरेंजमेंट रहता है, ये एक्सेलरेशन। अब ये तो सीधा नीचे गिर जाएगा, तो धरती उसको अपने तरफ खींचेगी एक्सेलरेशन जी से। इसके लिए आप इक्वेशन बना सकते हैं। अल्टीमेटली कहाँ हो रहा है motion, तो सर motion तो नीचे हो रहा है, नीचे कौन ला रहा है, एम जी, तो एम जी माइनस are लिखेंगे बच्चों हम लोग यहाँ पे, ये लिख के मैं बताता हूँ आपको। ठीक, हो गया एम जी माइनस are, बस इसको सॉल्व करो आर के लिए आप, ये हो गया इक्वेशन आपका। अब देखो आपको पता है ये जो एक्सेलरेशन है कितना है, ये जी के बराबर है, यहाँ पे जी प्लग इन कर दो, जी माइनस जी जीरो हो जाएगा, खेल खत्म। मतलब आपका यहाँ पे जो वेइंग मशीन है उसका कांटा जो है जीरो पे ही रहेगा, वो आगे नहीं बढ़ेगा। बात समझ में आया? मतलब आपका जो weight है, आप क्या फील करोगे, कुछ फील ही नहीं करोगे। It's a sense of complete weightlessness, right. तो आज के सेशन में बस इतना ही था, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो मुझे करनी थी, तो वो मैंने बड़े प्यार से आपके सामने प्रस्तुत कर दी। आने वाले सेशन में impulse, conservation of linear momentum, बहुत सारी बातें होने वाली हैं, बहुत से न्यूमेरिकल्स होने वाले हैं, आपके physics के कॉन्सेप्ट्स बड़े पक्के होने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो देखते रहें। इस सप्ताह हमारे पास बहुत सारा टाइम है और हम बहुत सारे लेक्चर्स अपलोड करने वाले हैं, right. So that was all for today. See you again, take care, have a nice day, thank you.